नमस्कार, Pariksha Idea के इस वीडियो में हम बात करेंगे जलवायु परिवर्तन और खाद्य प्रणालियों से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान IFPRI की ताज़ा रिपोर्ट पर। इस रिपोर्ट में भविष्य में होने वाले खाद्यान्न संकट, खाद्यान्न उत्पादन और महंगाई को लेकर विस्तार से चर्चा की गई है। आइए पहले जानते हैं IFPRI के बारे में। IFPRI यानी अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान एक अंतर्राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र है, जिसकी स्थापना 1970 में कृषि प्रौद्योगिकी में नवाचारों को बढ़ावा देने और कृषि और खाद्य नीतियों की समझ को बेहतर बनाने के लिए की गई थी। IFPRI का उद्देश्य किसी देश के विकास में कृषि और ग्रामीण विकास की भूमिका को बढ़ावा देना है। साथ ही समस्याओं के समाधान के लिए अनुसंधान पर आधारित नीतिगत विकल्प प्रदान करना है। यह गरीबी को स्थायी रूप से कम करने और भूख व कुपोषण की समाप्ति के लिए कार्य करता है। अब बात करते हैं IFPRI की ताज़ा रिपोर्ट पर। IFPRI की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक जलवायु परिवर्तन के प्रभाव के कारण अगले कुछ वर्षों में खाद्य संकट गहराने की संभावना व्यक्त की गई है। करीब आठ साल बाद खाने की वस्तुओं के उत्पादन में 16 प्रतिशत की गिरावट आएगी, जिससे लोगों के भूखे रहने का खतरा तेईस फीसदी तक बढ़ सकता है। रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि 2030 तक भूख से पीड़ित भारतीयों की संख्या सात करोड़ उनतालीस लाख होने की संभावना है। इसमें जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को जोड़कर अगर देखा जाए तो ये संख्या 9 करोड़ से भी ज्यादा हो सकती है। ऐसे हालात में समग्र खाद्य उत्पादन सूचकांक एक दशमलव छह से घटकर एक दशमलव पाँच रह जाएगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जलवायु परिवर्तन की वजह से खाद्यान्न उत्पादन प्रभावित होगा। IFPRI की रिपोर्ट एक मॉडल से जुड़ी हुई है, जिसका उपयोग समग्र खाद्य उत्पादन और खपत प्रति व्यक्ति प्रतिदिन कैलोरी उपभोग, प्रमुख खाद्य वस्तुओं के व्यापार के अलावा लोगों के भूखे रहने के जोखिम और इन सब पर जलवायु परिवर्तन के पड़ने वाले प्रभाव के मूल्यांकन के लिए किया गया। इन सब के बावजूद रिपोर्ट में कुछ अच्छे संकेत भी शामिल हैं, जिसमें अगले 50 साल में विश्व की खाद्यान्न उत्पादन बढ़ने की भी उम्मीद है, पर यह अलग-अलग देशों में अलग तरह से बढ़ेगा। इस संदर्भ में 2050 तक वैश्विक खाद्यान्न उत्पादन 2010 की तुलना में तकरीबन 60% बढ़ने की उम्मीद है। विकसित देशों की तुलना में विकासशील देशों में, खासकर अफ्रीकी देशों में उत्पादन एवं मांग दोनों अधिक तेजी से बढ़ने की संभावना व्यक्त की गई है।
तो ये था जलवायु परिवर्तन और खाद्य प्रणालियों पर अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान IFPRI की ताज़ा रिपोर्ट पर आधारित परीक्षा उपयोगी वीडियो। नमस्कार। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अपने वैल्यूएबल सुझाव और फीडबैक कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। हमारा वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।